और वो खबर है दाल की कीमतों से जुड़ी हुई। दाल की बढ़ती कीमतों पर सरकार सख्त होती हुई नजर आ रही है। उपभोक्ता मामलों के सचिव की अध्यक्षता में इस पर बैठक हुई और इस बैठक में क्या क्या हुआ इसकी डिटेल्स के साथ अंबरीष पांडे लगातार बने हुए हैं। अंबरीष, इस पर भी जरा अपडेट दे दीजिए, क्या कर रही है सरकार दाल की कीमतों पर, क्या मंथन चल रहा है?
देखिए, लगातार सरकार दाल की कीमतों को लेकर जो बैठकें हैं उसके दौर शुरू कर दिया था। एक कमेटी बनाई थी जो कि अलग अलग राज्यों में जाके इसकी निगरानी कर रही थी, रिपोर्ट बना रही थी। और जो सरकार के पास इनपुट मिले वो स्पष्ट तौर पे ये कहते हैं कि जिस तरह से भारत में लगातार डिमांड बढ़ रही है, पैदावार की कमी है, मौसम खराब है, इसका फायदा एक्सपोर्टर्स उठा रहे हैं, यानी कि वो लोग जहां से हम दाल मंगाते हैं वो इसका फायदा अब उठाने लगे हैं। और हमने जितने दाल के ऑर्डर दिए हैं अब वो लोग होर्डिंग अपने एंड पे कर रहे हैं, यानी कि भारत से जो ऑर्डर गए हैं उसकी डिलीवरी नहीं करके वो अपने एंड पे उसको रोक रहे हैं। और जब जब यहाँ पे कीमतें बढ़ती हैं या फिर क्रंच होता है, उस क्रंच के दौरान थोड़ा थोड़ा करके माल रिलीज कर रहे हैं। आज जो बैठक की थी उपभोक्ता मामले सचिव ने, जिसमें कि घरेलू जो इंपोर्टर्स हैं वो भी शामिल थे, इसके अलावा एक्सपोर्टर्स शामिल थे, उन दोनों के साथ एक बात को साफ तौर पे कहा है कि सरकार किसी भी मामले में किसी भी स्तर पे होर्डिंग को बर्दाश्त नहीं करेगी। यही संदेश उन्होंने विदेशी जो एक्सपोर्टर्स हैं जहां से हम import करते हैं उनको भी साफ कहा है कि अगर आपने अपने एंड पर होर्डिंग बंद नहीं की तो हम आपका जो import है उसको भी पूरी तरीके से बंद कर सकते हैं। और ये संदेश अपने आप में इतना सख्त है जिसका कि खामियाजा उस तरह के एक्सपोर्टर जो होर्डिंग कर रहे हैं उनको भुगतना पड़ेगा, क्योंकि अगर सरकार import बंद कर देती है और सरकार खुद ही जाती है import करने के लिए तो वो सरकार टू सरकार की डीलिंग होगी। और ऐसे में एक्सपोर्टर्स जो कि अपने एंड पर होर्डिंग करके लाभ कमाना चाहते हैं, शायद उनको लाभ की बजाय और नुकसान हो जाएगा। जो कंसाइनमेंट उनका पैकिंग पे था वो भी नहीं आएगा और जो उनकी डील थी वो भी कैंसिल करनी पड़ जाएगी। और भारत सरकार चूंकि प्रतिबद्ध है अपने नागरिकों को खाद्य सुरक्षा के लिए, तो वो उसका साफ कहना है कि हम अपने नागरिकों को अफोर्डेबल कीमत पर दाल उपलब्ध कराने के लिए सरकार टू सरकार डीलिंग में आ जाएंगे। और ऐसे में आप पर जो जुर्माना है वो भी लगाया जा सकता है। और बाकी जो घरेलू इंपोर्टर्स हैं उनको भी साफ कहा है कि आपके पास जो भी स्टॉक है उसको लगातार मार्केट में रिलीज करिए ताकि अफोर्डेबिलिटी दाल की बनी रहे। तो कुल मिलाकर सरकार सख्त है और उसका संदेश भी साफ है, दाल की होर्डिंग, दाल की जबरदस्ती की कीमतें या आर्टिफिशियल तरीके से कीमतें बढ़ाना, ये किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं होगा।
हाँ, और अमरीश, ये म्यांमार का नाम क्यों आ रहा है? म्यांमार के एक्सपोर्टर्स को सख्त चेतावनी क्यों दी, उसका क्या कनेक्शन है?
कुछ खास डेस्टिनेशन है जहां से कि हम दाल मंगाते हैं, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया, मोजाम्बिक, म्यांमार, इस तरह के देश हैं। और सबसे बड़े जो कंसाइनमेंट ऑर्डर इस दौरान इस खरीफ सीजन में हमने दिए हैं वो म्यांमार को दिए हैं। और जो इनपुट इंटेलिजेंस है और जो इंपोर्टर से, घरेलू इंपोर्टर से मिला है सरकार को, वो स्पष्ट करता है कि ये सारे जो खुराफात हो रही है वो म्यांमार के एक्सपोर्टर्स कर रहे हैं। और इसलिए आज की बैठक में विशेष तौर पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए म्यांमार के जो एक्सपोर्टर एसोसिएशन है उनको ऐड किया गया था और उनके सामने ही घरेलू इंपोर्टर्स को पहले डांटा गया कि आप अपने एंड पर होर्डिंग न करें। उसके साथ साथ भारत सरकार की तरफ से सचिव ने खुद ये कहा है कि एक्सपोर्टर्स अब म्यांमार के जो है वो इस तरह की होर्डिंग कर रहे हैं, बेहतर होगा वो अपने एंड पे इसको बंद कर दें, वरना हम आपका import कैंसिल कर देंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया अंबरीष इस तमाम।